बहुत दिन पहले हमारे सब्सक्राइबर ने हमसे बोला था कि आप एक बार हमें ऑफिस का पूरा टूर कराएं। सो आज हम आपको अपने ऑफिस का पूरा टूर कराएंगे कि कौन-कौन से सेक्शन हमारे ऑफिस में हैं और किस चीज़ के लिए हमने वो चीज़ सेक्शन बनाए हैं और कैसे उसे डेकोरेट किया है। फर्स्ट रूम हमेशा ऑफिस में वेटिंग रूम होना चाहिए, जिससे कि अगर कभी कोई ज़्यादा भीड़ आ जाती है या ज़्यादा पब्लिक आ जाती है तो उसको एटलीस्ट बिठाने के लिए एक जगह होनी चाहिए। तो मैं आज आपको वही वेटिंग रूम दिखाऊंगी जो हमारा बहुत कोजी सा ग्रीनरी एरिया है। आप देखिए, आपको ये मेरे पीछे दिख रहा होगा, जिधर आपको ग्रीन लीव्स दिख रही होंगी और आपको चेयर दिख रही होगी, टेबल दिख रही होगी, राउंड टेबल। ये एक तरीके से हमारा इवनिंग कॉफ़ी रूम भी बन जाता है और ये वेटिंग रूम भी रहता है। और आप नीचे ग्रीन कार्पेट देख सकते हैं बहुत इजीली। तो ये पूरा हमने इसको ग्रीन टचअप इसलिए दिया है कि एक गार्डन जैसी फील आए ऑफिस में बैठ के। सामने इसके हमारे काफ़ी सारे सर्टिफिकेट्स लगे हुए हैं कि जो बताता है कि हमारी कंपनी सर्टिफाइड भी है और साथ ही साथ जो भी हमारी न्यूज़ेज़ होती हैं, जैसे कोई साइबर क्राइम की न्यूज़ हुई या कोई भी सर्टिफिकेशन हमने गेट किया कंपनीज़ का, तो वो भी हम डिस्प्ले पे लगाते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है दिखाना। मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, ये सारे सर्टिफिकेशंस हैं हमारे। इसके बाद अब हमारा शुरू होता है रूम रिसेप्शन एरिया का, जहाँ पे अक्सर आपको मंसूर बैठा दिखता है।
हम कवर करने वाले हैं वो है हमारा रिसेप्शन एरिया, जहाँ पे मंसूर आपको दिखता होगा, काफ़ी बार हमने यहाँ पे शूट करा है। मंसूर कैसे, बढ़िया। सो ये हमारा रिसेप्शन एरिया है जहाँ पे कोई भी इंक्वायरी हमारी आती है तो उसको हम यहाँ डील करते हैं और यहीं पे सारा साइबर क्राइम केस का भी सारा इधर ही काम चलता है। सो रिसेप्शन एरिया हमारा, जहाँ पे पीछे ये दिख रहा होगा आपको, और दिख रहा है आपको साइड में जो लैम्प दिख रहा होगा उसके लिए हमने काफ़ी मशक्कत करी है। कोटा में ऐसा लैम्प था ये जो एक्चुअल में एक शॉप पे बिक नहीं रहा था, पर हमें बहुत अच्छा लगा। दिख रहा होगा लैम्प, बहुत प्यारा लैम्प है ये, तो ये हमने खरीदा था यहाँ पे। तो ये रूम कवर करने के बाद दूसरा एक और रूम दिखाता हूँ मैं आपको, जो बेसिकली हमारा कॉन्फ्रेंस रूम भी है। कॉन्फ्रेंस का हम क्लास रूम बोल सकते हैं आप इसको। यहाँ पे डिस्कशंस होते हैं कई बार हम लोगों के। सो ये जो रूम है इसके अंदर सिटिंग कैपेसिटी अराउंड ऑफ पंद्रह बीस लोगों की सिटिंग कैपेसिटी है, जहाँ पे हम लोग हमारा पूरा का पूरा मीटिंग लेते हैं या फिर मान लो कोई कॉन्फ्रेंस करनी हो। सो ये चीज़ हम लोग यहाँ पे कवर करते हैं इस वाले रूम के अंदर। सो ये बनाया हुआ है बेसिकली हमने कि ना अगर मान लो आपको कॉन्फ्रेंस करनी हो तो इसके लिए आप कर सकते हैं यूज़।
नेक्स्ट रूम निधि आपको दिखाने वाली है वो है हमारा वीवर्क वाला जोन।
सो वेटिंग रूम हो गया, कॉन्फ्रेंस रूम हो गया, रिसेप्शन एरिया हो गया, सब चीज़ कंप्लीट हो गया। अब हमारा आता है वर्किंग रूम, जो कि हमने बहुत अच्छे ढंग से डिज़ाइन किया है और बहुत ही टाइम लगा उसको डिज़ाइन करने में भी और उसको सेट करने में भी। आप मानेंगे नहीं, बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, लेकिन वो हमारा सबसे फेवरेट रूम है पूरे ऑफिस का। मैं आपको दिखाती हूँ। अक्सर हम यहीं पे शूट करते हैं और आपने भी देखा होगा कि अक्सर हम ये रूम ज़रूर डालते हैं। सो ये आप देख सकते हैं, ये हम इस रूम के अंदर घुसे हैं, जो कि ये पूरा एक पार्टीशन हुआ है एल्यूमिनियम का, जिसका इस साइड हमने एक wheat like tea coffee area बनाया है इस रूम में, कि अगर आप जिसे थोड़ी सी देर टाइम पास करना चाहते हैं या चिल आउट करना चाहते हैं तो आप थोड़ी देर इधर बैठ सकते हैं, या किसी से कोई सेपरेट बात करनी है, मीटिंग्स करनी है एक दो क्लाइंट से, तो आप यहाँ पे बेंच पे बैठ के कर सकते हैं। और इसको पूरा का पूरा हमने एक गार्डन टच दिया है, आप देख सकते हैं। ग्रीन ग्रास है, वुडन चेयर है, सॉरी वुडन टेबल है, वुडन ही आपकी बेंच है, और यहाँ पे दो सीट्स हैं गिवन, और साथ में हमारे पास एक छोटा सा प्लांट है जो कि बहुत अच्छा लाइक इम्पैक्ट डाल रहा है इस एरिया पे। उसके बाद हम अंदर चलते हैं, आपको हमारा ये रूम मिलेगा जहाँ पे एक्चुअली हम लोग सब डिस्कशन भी करते हैं और वर्क भी करते हैं। साथ ही साथ अगर आप और अंदर चलेंगे तो आप देख सकते हैं वो मैम बैठी हैं बैग पे, और वो बैग भी हमारा बहुत फेवरेट बैग है और उस बैग पे हम एक्चुअल में जब भी रेस्ट करना होता है हम रेस्ट करते हैं और उस पर वर्क वर्क करते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे अंदर चलेंगे अगर थोड़ा सा तो हमारे पास कॉन्फ्रेंस रूम आएगा, एक बहुत छोटा सा। देखिए ये ये एक्चुअली रूम बहुत छोटा पड़ गया था तो हमें समझ नहीं आया कि हम इसको किस तरीके से रखें, तो हमने यहाँ पे एक कांच की राउंड टेबल रखी है और उसके पास एक छोटी छोटी सी सीट्स रखी हैं, जिससे कि अगर आपको थोड़ी सी देर की मीटिंग करनी है तो आप वो कर सकते हैं। जनरली हमारे क्लाइंट्स वॉक थ्रू मांगते हैं, मीन्स हम उनसे वॉक थ्रू मांगते हैं एप्लीकेशंस का, सॉफ्टवेयर का, जो भी हमें टेस्ट करना होता है, जो भी हमें इम्पैक्ट डालना होता है, तो हमने इस इधर इसीलिए एल ई डी लगा रखी है कि हम डायरेक्ट यहाँ पे मीटिंग लेते हैं। शॉर्ट मीटिंग, छोटी मीटिंग के लिए ये रूम बनाया है हमने, जो कि बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर है। पूरा का पूरा रूम हमने कंज्यूम किया है, जहाँ पे गार्डन भी है, जहाँ पे वर्किंग जोन भी है और जहाँ पे एक छोटा सा कॉन्फ्रेंस भी है। साथ ही साथ यहाँ पे हमने एक एल्मरा जैसा बना रखा है, ड्रॉर, जहाँ पे आप अपना थोड़ा सा स्टफिंग रख सकते हो, अगर कुछ भी इंपॉर्टेंट पेपर्स हैं, पर्सेस है या कुछ भी इंपॉर्टेंट वर्क के चीज़ें हैं तो आप वो वहाँ पे रख सकते हैं।
बाद जो हमारा आ, काम आता है वो बेसिकली इस वाले रूम में आता है। ये है हमारा लैब एरिया जहाँ पे स्टूडेंट्स और हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। अगर मान लो टेस्टिंग हमारी चल रही है तो हमारे पेन टेस्टर जो रहते हैं वो यहाँ बैठ के टेस्टिंग कर सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली कैपेसिटी जो मेरे इस रूम की होगी वो अराउंड ऑफ होगी फिफ्टी टू सिक्सटी मेंबर्स आराम से यहाँ से बैठ के टेस्टिंग कर सकते हैं एक साथ, मतलब यहाँ पे कनेक्टिविटी पूरा दे रखा है और उसके अलावा चार्जिंग पोर्ट सारे कंप्लीट है। कई बार आपने देखा होगा कुछ मेरी वीडियोस जो यहाँ पे शूट होती है, देखो ये मेरा अम्ब्रेला दे रखा है जिससे मैं लाइट लेता हूँ। उसके ऊपर ये जो ऊपर लाइट्स दे रखी है ये भी बहुत ब्यूटीफुल लाइट्स थी, हम लोग गए थे तो हम लेकर आए और इसके ऊपर रिद्धि ने लीव्स लटका दी है, दिख रहा है आपको। तो ये भी काफ़ी अच्छा ग्रीनरी देता है। उसके अलावा ये ओपन टेबल है जहाँ पे सारे स्टूडेंट्स बैठ के आराम से साथ में टेस्टिंग कर पाते हैं। उसके अलावा एक बेस्ट जो हमारा इस पर्टिकुलर रूम के अंदर एक और चीज़ है वो है हमारा लैब। सिस्को की लैब हमने यहाँ पे बनाई हुई है ताकि ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर सिस्को की लाइव प्रैक्टिस होनी चाहिए, या फिर हम लोग टेस्टिंग के दौरान भी हमें सिस्को या फिर नई नई डिवाइसेस के ऊपर टेस्टिंग करनी पड़ती है। अगर मान लो कॉन्फ़िगरेशन रिव्यू करना है तो आपके पास फायरवॉल होना चाहिए, राउटर स्विचेस के बारे में पता होना चाहिए। सो बेसिकली यहाँ पे हमने एक लैब बना रखी है, दिख रहा होगा आपको ये सारे यहाँ पे सिस्को की डिवाइसेस दिख रही होगी आपको नीचे तक, ये सब सिस्को की डिवाइसेस हम लोग लेकर आए हैं और यहाँ पे हम लोग लाइव इन डिवाइसेस को चला के कॉन्फ़िगरेशन रिव्यू करते हैं। अगर मान लो किसी क्लाइंट ने बोला कि मेरा ये डिवाइस है तो पहले हम उसको यहाँ पे लाते हैं ताकि हम लोग पहले उस डिवाइस के ऊपर हैंड्स ऑन कर लें और उसके बाद हम उसकी मेन डिवाइस पे काम करते हैं। तो ये भी एक हमारा सिस्को की एक अच्छी लैब है। यहाँ पे कुछ अराउंड ऑफ आपको मिल जाएंगे आठ से दस से दस से बारह कुछ अराउंड ऑफ स्विचेस राउटर हैं आपके सिस्को के। उसके अलावा एक फायरवॉल भी है, वो मैं अभी फिलहाल यहाँ पे नहीं रखा हुआ, मैंने लेके चला गया हूँ मैं। बाकी यहाँ पे आपका पूरा सेटअप रहता है। सो ये ग्रीन भी दिख रहा होगा आपको कितना बढ़िया यहाँ पे कर रखा है, यहाँ पे ना अच्छा मज़ा आता है इस ग्रीन से, ठीक है ना, घास है यहाँ पे। तो रिद्धि ने एक्चुअल में पूरा का पूरा जो ऑफिस है हमारा ग्रीनरी ग्रीनरी कर रखा है, ठीक है ना। और ये एल ई डी है यहाँ पे, इस पर हम डिस्प्ले करते हैं, दिख रहा होगा आपको एल ई डी, इसके ऊपर डिस्प्ले करते हैं और यहाँ से सारा काम चलता है। तो बच्चे यहाँ पे मैक्सिमम टाइम स्पेंड करते हैं अपनी अकेडमी का, या फिर हमारी टेस्टिंग टीम जो रहती है वो मैक्सिमम टाइम स्पेंड करती है हमारे इसी चीज़ के ऊपर, इस रूम के अंदर बैठ के। यहाँ पे आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, यहाँ पे आपका पेंट्री वाला एरिया साइड में मेरे, ठीक है ना। यहाँ पे आप कॉफ़ी वगैरह जो आपको पीना है, ठीक है ना, वो सारा आप यहाँ पे कर सकते हैं आराम से। सो ये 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 कहाँ से आ गया बीच में, ठीक है। तो ये हमारा रूम जो है ये हमारा लैब एरिया है जहाँ पे बच्चा प्रैक्टिस करता है या फिर हमारी टेस्टिंग टीम जो है प्रैक्टिस करती है।
अब हम आते हैं I T area में और साथ ही साथ डायरेक्टर रूम और एक और छोटा कॉन्फ्रेंस रूम है। बहुत सारे कॉन्फ्रेंस रूम्स हैं हमारे यहाँ पे ऑफिस में, सब ज़रूरत के हिसाब से। यहाँ पर डोर खोलते हैं और चलते हैं एक बार अंदर। देखिए, सो, आपको दिख सकता है ये पीछे बहुत बड़ी सी अलमीरा है जिसमें हमारे स्टाफ के और हमारे भी हेलमेट्स भी रहते हैं, डॉक्यूमेंट्स भी रहते हैं, केसेस फाइल्स भी रहती हैं, बहुत सारी चीज़ें उस ड्रॉर के अंदर रहती हैं, उस अलमीरा के अंदर रहती हैं। साथ ही साथ ये एक कोजी सा I T room है जिधर एक्चुअल में हमारा स्टाफ जो पर्टिकुलरली मार्केटिंग स्टाफ हो गया या डिजिटल मार्केटिंग स्टाफ हो गया, मीन्स हमारा जो कंपनी का बैक एंड स्टाफ है वो यहाँ पे बैठता है। साथ ही साथ ये एक वॉल है जो अभी आपको इमेज में लेमन सॉर्ट ऑफ दिख रही होगी, बट ये शार्प येलो कलर की है और ये बहुत ही ज़्यादा मतलब पॉजिटिविटी वाली वॉल लगती है, मुझे बहुत अच्छा कलर लगता है, ये मैंने ही करवाया है। सो, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस इस पर्टिकुलर रूम में कोई भी ग्रीनरी नहीं है।
क्योंकि ऑलरेडी बाहर ऑफिस में बहुत ग्रीनरी हो चुकी थी। अपन चलते हैं आगे। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि ये एक हमने टी शेप में, आई शेप में एक वुडन फर्नीचर को बांट रखा है, जिससे कि इस साइड भी दो जने और इस साइड भी दो जने I T के बैठ सकते हैं। सो जस्ट ये हमने बनाया I T sort of के लिए था, लेकिन कई बार अगर जगह कम होती है तो हम यहाँ पे अपने स्टाफ को भी बिठा देते हैं और कई बार हम यहाँ पे लंच भी कर लेते हैं। साथ ही साथ हमारे जस्ट मेरे अपोजिट साइड में प्लांट्स थे, लेकिन लॉकडाउन की वजह से वो ख़राब हो गए और उसको फिर हम ला नहीं पाए दोबारा। मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे ये हमारा पूजा रूम है जहाँ पे तपन और मैं पूजा करते हैं। आपको मैं पूजा रूम भी दिखाती हूँ, बहुत सुंदर सा है, आप देख सकते हैं ये पूजा रूम है हमारा, ठीक है। अब अब जो हमारे पास आते हैं रूम्स, वो डायरेक्टर रूम और एक छोटा कोजी दोबारा से कॉन्फ्रेंस रूम आता है।
सो रिद्धि ने जैसे एक्सप्लेन कर दिया आपको ये वाले रूम के बारे में। अब जो नेक्स्ट रूम है ये हमारा, ये एक छोटा सा कॉन्फ्रेंस रूम है, ये हमने बनाया गया है चार से पाँच लोगों की सिटिंग कैपेसिटी के हिसाब से। और इस कॉन्फ्रेंस रूम के अंदर हम लोग अपना नॉर्मल जो वर्क रहता है वो डिस्कस करते हैं, या फिर मान लो कोई ना मीटिंग करनी होती है या फिर कोई क्लाइंट से वॉक थ्रू लेना लेना होता है, एप्लीकेशन वॉक थ्रू, तो वो चीज़ हम लोग इस वाले कॉन्फ्रेंस रूम में लेते हैं। तो ये एक रूम हमने बना रखा है कॉन्फ्रेंस के लिए या फिर छोटी सी मीटिंग के लिए स्पेशली। और इसको हम स्पेशली यूज़ करते हैं हमारा एप्लीकेशन वॉक थ्रू के लिए, या फिर कोई क्लाइंट की कोई एप्लीकेशन वॉक थ्रू होता है या फिर कोई नेटवर्क का वॉक थ्रू होता है, तो उस चीज़ के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट रूम जो है वो डायरेक्टर रूम्स है। बेसिकली यहाँ हम लोग बैठते बहुत कम है। ये रूम है हमारा डायरेक्टर्स रूम, इसके अंदर हम लोग बैठते हैं। और ये एक्चुअल में इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते हम लोग, क्योंकि मैक्सिमम काम हमारा बाहर बैठ के होता है, ठीक है ना। आप जितना अपने रूम में कम बैठो उतना अच्छा रहता है। ये यहाँ सिर्फ जब कोई क्लाइंट आता है तभी हम लोग बैठते हैं, वरना ऐसे हम लोग बहुत मुश्किल से यहाँ बैठते हैं। रिद्धि यहाँ बैठी रहती है, मेरा यहाँ जमता नहीं है। रिद्धि तुम बैठी रहती हो ना, ठीक है ना। तो रिद्धि यहाँ कभी बार बैठती है और मैं भी यहाँ बैठता हूँ अभी फिलहाल तो, पर हम दोनों को एक्चुअल में यहाँ बैठना पसंद नहीं है। हम लोग
हम लोग, मैंने आपको जो अपना वर्किंग जोन रूम दिखाया था जिसमें कॉन्फ्रेंस गार्डन और वर्किंग जोन है, हम जनरली उधर ही बैठते हैं।
वही हम लोग सो, ये पूरा हमारा ऑफिस का टूर था। इसके अंदर हमने बताया आपको कौन सा सेक्शन हम लोग यूज़ करते हैं, सेक्शन हमने बना रखे हैं और इसके हिसाब से हम लोग काम करते हैं।
होप आपको अच्छा लगा हो। जिसमें तीन कॉन्फ्रेंस रूम्स हैं, एक बड़ा है, दो छोटे रूम्स हैं, वेटिंग रूम है, रिसेप्शन है, वर्किंग जोन है, I T area है और लैब्स हैं, सब चीज़ है।
ये सब चीज़ें हमने इसमें कवर करा। सो I hope आपको जो बहुत सारे लोग बोल रहे थे हमें कि ना आपका ना ऑफिस का एक विजिट कराओ या फिर आप जहाँ पे शूट करते हो उसका टूर कराओ, तो ये वीडियो हमने सिर्फ स्पेशली इसी के लिए बनाया था कि इसके अंदर हम लोग कैसे टूर, मतलब क्या क्या हमारे एरियाज है, कहाँ कहाँ हम लोग हमारा काम करते हैं।
क्योंकि ऑफिसेज ऐसे होने चाहिए जो कि एक बहुत अच्छा एनवायरनमेंट भी दे, जिसमें आपको काम करने में बहुत मज़ा आए।
सो, ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करने वाले, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर लें, बाकी
लाइक एंड शेयर ना भूलें, प्लीज़ कर लिया करो।
ठीक है ना। और इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day, take care, bye bye.
Bye bye.